देखो हमारा जो टॉपिक है वह है वर्क एंड वेजेस। वेजेस मतलब होता है मजदूरी, कार्य और मजदूरी। तो मेरे भाई जो वेजेस होती है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है वर्क के, ठीक है। जो वेजेस होती है, मजदूरी होती है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है वर्क के, ठीक है। और हमें पता है work is equal to efficiency into time, ठीक है। तो मेरे भाई यहाँ से मैं कह सकता हूँ जो मजदूरी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाती है एफिशिएंसी इनटू टाइम के, ठीक है ना। अब अगर हम इनको कंपेयर करें कि wages one ratio wages two कितना होगा, W one ratio W two, ठीक है। या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं wages one ratio wages two E one T one ratio E two T two. Efficiency into time में जो रेशियो होगा। एक केस है हमारे पास में when time is constant. अगर टाइम कांस्टेंट हो तो मेरे भाई जब टाइम कांस्टेंट होगा उस कंडीशन में टी वन बराबर टी टू, यस और नो। और अगर टी वन टी टू के बराबर होगा तो जो वेजेस होंगे वो एफिशिएंसी के रेशियो में होंगी। बात समझे कि नहीं? जब टाइम इक्वल होगा तो वेजेस मजदूरी एफिशिएंसी के रेशियो में होगी। वैसे मजदूरी जो होती है वर्क के रेशियो में होती है, या वर्क को एफिशिएंसी इंटू टाइम भी कहते हैं, ठीक है। एक मिनट देखो इसको, फिर चलते हैं क्वेश्चंस पे।
देखो क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन कह रहा है एक पुरुष और एक लड़के ने मिलकर पाँच दिन काम किया और उन्हें कुल मिलाकर आठ सौ रुपये मजदूरी के प्राप्त हुए। पुरुष उस लड़के की अपेक्षा तीन गुना कार्य कुशल है। लड़के की दैनिक मजदूरी कितनी है? ठीक है, अब पुरुष कितना एक है, लड़का कितना एक है, हाँ कि ना? कितने दिन काम करा? पाँच दिन। तो देखो E into T बराबर कितने के होता है? कहा था मजदूरी के होता है भाई आठ सौ। अब अगर एफिशिएंसी पता चल जाए तो कहानी बन जाए, और एफिशिएंसी दी है पुरुष उस लड़के की अपेक्षा, पुरुष और बॉय लड़के की अपेक्षा तीन गुना कार्यकुशल है। अगर लड़का एक काम करता है तो पुरुष तीन काम करेगा। तो यहाँ से मेरे भाई ये कितना हो गया, तीन यूनिट, और ये हो गया एक यूनिट, दोनों चार यूनिट। देखो P plus B, चार यूनिट इंटू पाँच बराबर आठ सौ के, इससे इसे काट दिए दो सौ, पाँच से इसे काट दिए चालीस, एक यूनिट की वैल्यू चालीस आ गई भाई। ठीक है, और अगर एक यूनिट की वैल्यू चालीस है तो लड़के की मजदूरी पूछी, बताओ कितनी है? एक दिन की एक ही यूनिट तो है, तो कितना आंसर आएगा? चालीस। क्योंकि ये जो एफिशिएंसी है वो है पर डे वर्क, और पर डे वर्क के हिसाब से ही उसका पर डे वेजेस होगी, क्योंकि आपको स्टार्टिंग में ही समझाया वेजेस डिपेंड ऑन वर्क, और एफिशिएंसी होती है पर डे वर्क मेरे भाई। ठीक है, किसी को डाउट हो तो पूछ लो, नहीं तो आगे चलें।
देखो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा, ए बी तथा सी ने मिलकर अट्ठारह सौ मूल्य के एक कार्य को पूरा किया। ए ने छः दिन, बी ने चार दिन और सी ने नौ दिन कार्य किया, और यदि उनकी दैनिक मजदूरी इतने के अनुपात में है, दैनिक मजदूरी दे रखी है, मतलब ये एफिशिएंसी हुई, सीधी सी बात है ना। तो तुम्हें ई का रेशियो दिया है पाँच, छः और चार। टाइम तुम्हें पता है कितना कितना है, ये ए है, ये बी है और ये सी है। टाइम मेरे भाई तुम्हें पता है, ए छः दिन, बी चार दिन और सी नौ दिन। तो वेजेस कितनी हो जाएंगे, डब्लू, इनकी मल्टीप्लाई पाँच छः का तीस, छः चौक चौबीस, नौ चौक छत्तीस, ठीक है ना। तो यहाँ से एक चीज़ देखो तुम, टोटल कितने रुपए हुए, अगर जोड़ दें टोटल रुपए आएंगे नब्बे, मेरे हिसाब से नब्बे यूनिट, और क्वेश्चन कह रहा है अट्ठारह सौ, कितने से गुणा करें, तो आप खुद कहोगे बीस से गुणा कर दो, ठीक है। तो जब यहाँ बीस से गुणा करें, कह रहा है ए को कितनी धनराशि प्राप्त होगी, बीस से गुणा कर दो छह सौ। ए को कितनी धनराशि प्राप्त होगी भाई, छह सौ धनराशि प्राप्त होगी। समझ में आया अमन, आपके आ गया भाई? ठीक है, देखिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन कह रहा है एक ठेकेदार ने एक मजदूर को अपने यहाँ इस शर्त पर रखता है कि उसे कार्य पर उपस्थित होने वाले प्रतिदिन के पिछहत्तर के हिसाब से मजदूरी मिलेगी, किंतु अनुपस्थित रहने पर ना केवल उसकी मजदूरी कटेगी, उल्टा उसे पंद्रह रुपए प्रतिदिन के हिसाब से जुर्माना अदा करना पड़ेगा। ठीक है, बीस दिन के पश्चात ठेकेदार ने मजदूर को ग्यारह सौ चालीस रुपये दिए। मजदूर कितने दिन कार्य से अनुपस्थित रहा? एक बार क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो और करने की कोशिश करो, हम बताते हैं फिर आपको।
सर चौबीस दिन।
शायद गलत। जब टोटल बीस दिन है तो चौबीस दिन कैसे अनुपस्थित रहेगा? जब उसने बीस ही दिन काम करा तो उससे ज़्यादा दिन अनुपस्थित रहेगा, और उसके बाद में उसे पैसा भी मिला। वर्मा
सर सैंतीस दिन।
बेटा कैसे पॉसिबल है जब टोटल उसने बीस दिन काम करा?
Sorry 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 sorry.
आकाश
जी भैया।
लगा क्वेश्चन?
नहीं।
किशन आपसे लगा?
नहीं भैया।
देखो हमें एक बात बताओ, अगर वो पिछहत्तर गुणा बीस पंद्रह सौ मिलता जब वो छुट्टी नहीं करता, पर उसने कुछ दिन छुट्टी करी तो उसे रुपए कितना मिला? ग्यारह सौ चालीस, मतलब तीन सौ साठ रुपए उससे कटे। क्यों कटे? क्योंकि उसने छुट्टी करी है। तो मेरे भाई जब एक दिन छुट्टी करता, एक दिन अनुपस्थित होने पे, ठीक है, या एक दिन छुट्टी पे, पंद्रह रुपए तो उसे देने हैं जुर्माने के, उसी के साथ साथ केवल उसकी मजदूरी कटेगी, उल्टा उसे पंद्रह रुपए देने होंगे और मजदूरी भी कटेगी। तो मतलब एक दिन का उसका नुकसान कितना? नब्बे रुपए का, हाँ कि ना? तो अगर हम इस तीन सौ साठ को नब्बे से भाग करते पता चल जाएगा चार दिन, फोर डेज है भाई जब उनने छुट्टी करी थी। बात समझे कि नहीं? आकाश आपके समझ आया?
किशन आपके आ गया भाई?
सर एक बार शुरू से समझा दीजिए।
हाँ समझा रहा हूँ बेटा। किशन आपके आ गया भाई? एक बार फिर से देख लो। देखो पिछहत्तर रुपये मिलता है बीस दिन के लिए, अगर छुट्टी नहीं करता तो उसे मिलता पंद्रह सौ, पर असलियत में मिला कितना? ग्यारह सौ चालीस। तो तीन सौ साठ रुपये एक्स्ट्रा, मतलब कम मिले उसे क्योंकि उसने छुट्टी करी है। और जब एक दिन छुट्टी करता है तो पिछहत्तर रुपये तो कटता है और पंद्रह रुपये पेनाल्टी देता है। टोटल नब्बे रुपए का नुकसान झेलता है एक दिन में। अगर नब्बे रुपए का एक दिन में नुकसान झेलता है तो तीन सौ साठ का कितने में झेलेगा? नब्बे से भाग कर दें, चार दिन में। अभी समझे कि नहीं?
जी सर।
अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन कह रहा है एक धनराशि ए को इक्कीस दिनों तक और बी को अट्ठाईस दिन मजदूरी देने के लिए पर्याप्त है। तदनुसार वही धनराशि दोनों को साथ साथ काम करने पर कितने दिनों तक मजदूरी देने के लिए पर्याप्त है? अमाउंट फिक्स है, तो ए को इक्कीस दिन के लिए और बी को अट्ठाईस दिन के लिए। तो मेरे भाई टोटल काम कितना, टोटल वर्क निकाल लो। टोटल वर्क कितना आया बताओ, कितना होगा? एल सी एम कितना आएगा इसका बताओ अमन।
सर बारह इंटू सेवन होता है।
बारह इंटू सेवन होगा, तो बारह सत्ते कितना होता है? चौरासी। देखो ये हो जाएगा चार बार और ये हो जाएगा तीन बार, ठीक है ना यहाँ तक। अब मेरे भाई उसने कहा दोनों अगर साथ में काम करें तो भाई जितने दिन में वो काम पूरा कर लेंगे उतने दिन की मजदूरी होगी। मतलब चौरासी काम है और सात एक दिन में सात करते हैं, तो बारह दिन के लिए उनके पास पर्याप्त पैसा है। समझे कि नहीं? जितने दिन में दोनों मिलकर काम कर लेंगे उतने दिन का ही पैसा है, जाहिर सी बात है।
बात समझ में आई कि नहीं आई? अमन क्लियर है भाई?
क्लियर है, लेकिन सर मतलब अलग अलग दिनों से सर बारह दिनों से तीन दिनों से।
मेरे भाई ये बताओ, ए जो है वो इक्कीस दिन काम करता है तो कुछ पैसा एक्स लेता है, बाई अट्ठाईस दिन काम करता है तो वो भी कुछ पैसा एक्स ही लेता है। ठीक है, बात समझते रहना। इसका मतलब ये तो पैसा जो है वो तो इक्वल है, ठीक है। तो अब जो जितना एफिशिएंट होगा उसके अकॉर्डिंग काम होगा। तो जब दोनों ने साथ में काम करा तो मेरे भाई पूरा काम बारह दिन में ख़त्म हुआ। तो जब बारह दिन में ख़त्म हुआ तो इन बारह दिनों में ए और बी को पैसा मिलेगा ना। तो ए प्लस बी का जो पैसा होगा, ठीक है, वो कितना होगा? चौरासी। अब ये चौरासी कैसे आएगा? ए प्लस बी की एफिशिएंसी सात गुणा बारह, क्योंकि जो चौरासी है वो एक्चुअली में वर्क है, पर वो ही क्या है, पैसा है। यहाँ पे देखो वेजेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वर्क के, तो जैसा वर्क वैसा वेजेस। समझ गए भाई? और किसी को डाउट हो तो पूछ लो। देखो नेक्स्ट, अब अगला क्वेश्चन कह रहा है तीन व्यक्ति एक कार्य बारह सौ में पूरा करने के लिए कहते हैं, मतलब वो बारह सौ रुपये में काम पूरा करेंगे। उनमें पहला व्यक्ति उस कार्य को आठ दिन में, दूसरा व्यक्ति बारह दिन में, ए आठ दिन में, बी बारह दिन में, ठीक है, तीसरा व्यक्ति सोलह दिन में, सी सोलह दिन में पूरा काम कर सकता है। वह सब मिलकर एक चौथे व्यक्ति की सहायता लेकर, मतलब चार व्यक्ति हो गए, A plus B plus C plus D, तीन दिन में पूरा कर सकते हैं। ठीक है ना भाई। तदनुसार उस चौथे व्यक्ति को कितनी राशि मिलेगी? भाई अगर चौथे व्यक्ति की एफिशिएंसी पता चल जाए तो चौथे व्यक्ति की राशि भी पता चल जाएगी। तो एफिशिएंसी निकाल लो। एफिशिएंसी निकालने के लिए एल सी एम ले लो। एल सी एम कितना आया? अड़तालीस। ठीक है, आठ से काटा छः बार, बारह से काटा चार बार, सोलह से काटा तीन बार, तीन से काटा सोलह बार। ठीक है, अब तुम देखो ए बी सी की एफिशिएंसी कितनी है, छः चार दस तीन तेरह, इन तीनों की तेरह है, टोटल सोलह है, तो डी की कितनी आएगी मेरे भाई बताओ मन, डी की कितनी आएगी भाई? तीन आएगी भाई। क्लियर है? और ये तीन एफिशिएंसी है इसकी, और इसने काम कितने दिन करा? तीन दिन करा, हाँ कि ना? तो टोटल इसने वर्क कितना करा? एक दिन में तीन लड्डू खाता है और तीन दिन तक लड्डू खाए, तो डी का वर्क नौ आया। ठीक है, और टोटल वर्क कितना? अड़तालीस। ये अड़तालीस वर्क करने के लिए या अड़तालीस यूनिट वर्क करने के लिए बारह सौ रुपये मिलते हैं भाई। काम तो वही है ना सेम, तो अड़तालीस काम करने के लिए बारह सौ रुपये मिलते, ठीक है। तो नौ काम करने के लिए कितना रुपया मिलेगा? सही है, तो कितने से कटेगा ये? सौ और चार, ठीक है ना, चार से काट दिए पच्चीस, पच्चीस नेमा दो सौ पच्चीस, तो दो सौ पच्चीस रुपये डी को या डी का हिस्सा है, ये दो सौ पच्चीस रुपये डी को मिलेंगे। समझ में आई बात कि नहीं आई? किशन भाई आपके आई?
जी भैया।
प्रिया आपके आ गई? हाँ बताओ भाई,
डी का
डी का वर्क कैसे निकला? डी की एफिशिएंसी कितनी है भाई? तीन। और डी ने कितने दिन काम करा? तीन दिन करा ना, क्योंकि तीनों ने मिलकर तीन दिन करा, तो डी ने भी तीन दिन करा होगा। तो वर्क क्या होता है? Efficiency into time, three into three nine. अभी समझे भाई? प्रिया आपके समझ आया?
चलो देखिए नेक्स्ट, देखिए अगला क्वेश्चन। ए बी की दैनिक मजदूरी क्रमशः तीन दशमलव पाँच और दो दशमलव पाँच है, ठीक है। मतलब एक दिन में जो कमाते हैं ए और बी, वो कमाते हैं तीन दशमलव पाँच और दो दशमलव पाँच, ठीक है ना भाई। जब ए काम समाप्त कर लेता है तो उसे कुल तिरसठ मजदूरी मिलती। ये तो इसकी एफिशिएंसी हुई, क्योंकि जितनी एफिशिएंसी होती है उतनी ही दैनिक मजदूरी होती है। अब वेजेस कितना हुआ, वेजेस वर्क होता है एक्चुअली में, तो वेजेस हुआ तिरसठ रुपए का, क्योंकि इसको काम खत्म करने पर कुल तिरसठ मिले और बी को कुल पिछहत्तर मिले, ठीक है ना। तो हमें टाइम बताओ कितना लगा होगा, तुम खुद बताओ टाइम कितना लगा होगा। तो तुम कहोगे इससे इसे भाग दे दो, क्योंकि जाहिर सी बात है एफिशिएंसी इंटू टाइम अगर वेजेस है तो टाइम बराबर वेजेस अपॉन एफिशिएंसी। तो जब तुम इससे इसे भाग दोगे मेरे भाई तो तुम्हारा कितना आएगा, अट्ठारह, ठीक है। कितनी बार में कटेगा, अट्ठारह बार में। और जब तुम इससे इसे भाग दोगे तीन दूना साठ तीस, तो तीस आएगा, ठीक है। अब तुम्हें टाइम का रेशियो पता चल गया, क्लियर है यहाँ तक। अब हम टाइम का रेशियो पता चल गया, हम क्वेश्चन यहीं से लगा देंगे। अट्ठारह और तीस, एल सी एम आया कितना, अगर हम इन दोनों का एल सी एम लेंगे तो नब्बे आएगा। तो मेरे भाई यहाँ से अट्ठारह पंजे नब्बे, तीस तिया नब्बे, ठीक है ना। तो उसने कहा क्या, साथ मिलकर काम करें तो कार पे क्या लागत आएगी, साथ मिलकर दिन कितने लगेंगे, दिन निकाल लिए नब्बे बटे पाँच तीन आठ, ठीक है ना।
इतने दिन लगेंगे। और उसने मजदूरी पूछी है, वेजेस नब्बे बटे आठ गुणा efficiency, efficiency A plus B की कितनी आएगी, इन्हें जोड़ोगे तो सात आए छः आएगी, इंटू छः काट लो, चार बार जाएगा तीन बार जाएगा, चार से इसे काट दो, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, मल्टीप्लाई कराओ, पाँच छः पंद्रह हासिल एक, छः और एक सात छः, सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव ये इनको मजदूरी देनी होगी अगर मिलकर काम करेंगे ये लोग तो। बात समझ में आई अमन, आपके समझ में आ गई? ठीक है। आकाश आपके समझ आई? देखो नेक्स्ट, ए अकेला किसी कार्य को सत्ताईस घंटे में, अब बी अकेला उसे चौवन घंटे में पूरा कर सकता है। सी को प्राप्त राशि ज्ञात करो। यदि सी की सहायता से ए बी और सी ने तैतालीस सौ बीस रुपये प्राप्त कर उस कार्य को बारह घंटे में पूरा किया हो। ए जो है सत्ताईस घंटे में, बी चौवन घंटे में, A plus B plus C वो कर रहा है बारह घंटे में। क्वेश्चन खुद से करके बताओ एक बार, फिर हम समझाएंगे। कितना आया अमन?
किशन आपका कितना आया? देखो इनका जो एल सी एम होगा वो होगा एक सौ आठ, ठीक है ना। तो सत्ताईस से काटा एक सौ आठ, कितनी बार कटेगा? चार बार, चौवन से दो बार, बारह से नौ बार। और ए प्लस बी की एफिशिएंसी चार दो आठ, अगर ए प्लस बी की एफिशिएंसी आठ है तो सी की एफिशिएंसी, सॉरी गलती हो गई, ए प्लस बी की एफिशिएंसी छः है, चार दो छः, तो सी की एफिशिएंसी तीन होगी, हाँ कि ना भाई? अगर सी की एफिशिएंसी तीन है तो सी ने वर्क कितना करा? सी का वर्क भाई बारह दिन काम करा है, एक दिन में तीन काम कर रहा है, बारह तिया छत्तीस काम करा।
तेरह सौ चालीस।
हाँ भाई, टोटल काम एक सौ आठ, एक सौ आठ यूनिट बराबर तैतालीस सौ बीस, और छत्तीस यूनिट की वैल्यू निकाल दो, छत्तीस यूनिट बराबर, तुम एक चीज देखोगे ये इसका एक बटा तीन है, ठीक है, तो इसका भी एक बटा तीन कर दो, तीन एक कम तीन, तीन चौक बारह, तीन चौक बारह, जीरो, चौदह सौ चालीस रुपए मिलेंगे किसको? सी को मेरे भाई। नैना आपके समझ आया?
सर हाँ, हो गया।
ठीक है।